कि दों ड़ो टाफिक जो है वह संधन वर आस्वन डिदित संधनन का मतलब समझती हो गया हता संधनन और य। ऑशवन संधनन का भाफ निकलेगी और इस पर प्लेट रखेंगे यहां से बूंदे निकलेगी बूंदे जो नीचे गिरने लगती है वही हमारा होता है आसवन आसवन का मतलब वास्पन वास्प के माध्यम से जिसे हम गाउं में या हंडियों के मौसम में देखते हैं कि जो ओस गिरती है तो ओस तरीके से बूंदे वह बंद जमने लगती है उससे क्या होता हो कुल में लाके इसकी दो प्रक्रिया होती एक तो होता है द्रव द्रव से वा किसी द्रव को कि जब वास्प में वह परिवर्थित होती है तो उसको क्या कहेंगे संगन से की जिसे आपने पढ़हा होगा कि जब वर्षा होती है तो बादनों करूकंसे में वर्षा में तो वास्तवत्ता में क्या होता है कि बादन जो हौते हैं वो एक बूसरे सी ब्प लगे पूरि अगर आप मांते लिए इतना बड़ा पीस लेकर आए ब्रक्त कर तो उतने बड़ा नहीं रहेगा अगर उसको फ्रीजर से आप निकाल लेएंगे उसके बाद में देरे देरे क्या होगा वह धंडा हो करकर गरम होगा उसमें से धुंआ भी निकलता देखा कि जिए वास्तन होता है उसको हम क्या करते है संधनन कहते हैं तो यह संधनन, कि मैं और और वास्प में बदलना क्या कहलता है? संधनन कहलाता है द्रव से वास्प में और वास्प से द्रव में बदलने की विदी को हम क्या कहते हैं संधनन कहते हैं जैहें